भी टीम मतलब आप vision 11, vision 11 में अगर टीम बनाते हैं, मैच खेलते हैं, पर अगर आपने अकाउंट वेरीफाई नहीं किया है तो कोई मतलब नहीं खेलने का, क्योंकि ना पैसा ऐड कर पाएंगे ना पैसे को विड्रॉ कर पाएंगे। तो अकाउंट को वेरीफाइड कैसे करना होता वो ध्यान से समझो, ध्यान से सीखो, वरना बेकार है। तो चलिए यहाँ पे हमने vision 11 ऐप को ओपन किया। जैसे हमने ओपन किया आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पे देख सकते हैं हमने टीम भी बना ली, सारी चीज़ें कर ली। राजस्थान और पंजाब के बीच मैच हमने यहाँ पे एक टीम भी बना ली, सारी चीज़ें कर ली। पर यहाँ पे पैसे ऐड करना है या विड्रॉ करना है या पैसे को निकालना है जो आपने जीता है, तो अकाउंट वेरीफाई करना बहुत ही ज़रूरी है दोस्तों। अगर अकाउंट वेरीफाई नहीं करेंगे तब आप ना पैसे को निकाल पाएंगे ना कुछ कर पाएंगे। तो हमें अकाउंट वेरीफाई करने के लिए यहाँ पे वॉलेट पे क्लिक करना है। यहाँ पे देख सकते हैं टोटल बैलेंस कितना है, पाँच सौ रुपया है। हमें क्या करना है, यहाँ पे देख सकते हैं verify account, विड्रॉ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे विड्रॉ देख सकते हैं नहीं होगा, तो पहले अकाउंट को वेरीफाई कर लेना होगा। चलिए अकाउंट वेरीफाई करते हैं। Verify account वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे हमने उस पर क्लिक किया तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखाया जाएगा, देख सकते हैं यहाँ पे। तो एड्रेस प्रूफ और पैन कार्ड, तो आपको क्या करना है, जैसे एड्रेस प्रूफ में आपको क्या अपलोड करना, आधार कार्ड अपलोड करना। तो वेरीफाई वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे हम वेरीफाई वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं, देख सकते हैं यहाँ पे अपलोड आधार फ्रंट पेज। क्या करना है आपको, जो अपने आधार का जो फ्रंट पेज है वो ऊपर इसी पे क्लिक करना है। जैसे इस पे क्लिक करेंगे आपका कैमरा ऑन हो जाएगा। Take photo, choose from gallery, अगर आपके हम गैलरी में फ़ोटो पड़ी तो गैलरी से ले सकते हैं, वरना टेक फोटो पे क्लिक करके यहाँ पे फ़ोटो ले लेंगे। चलिए जैसे यहाँ पे कोई आधार कार्ड है तो उसका हम फ़ोटो ले लेंगे, उसके बाद उसको अपलोड कर देंगे। उसी प्रकार से बैक, बैक इमेज अपलोड कर देंगे। यहाँ पे नाम डाल देंगे, जो आधार कार्ड पे नाम पड़ा हुआ है वही नाम आपको यहाँ पे डालना है। आधार नंबर, जो आपका आधार नंबर वो डाल करके सबमिट फॉर वेरिफिकेशन के ऊपर क्लिक कर देना। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे उसके बाद नीचे देख सकते हैं एक पैन कार्ड दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। तो आपको क्या करना है, वही सेम प्रोसेस इसमें भी करना है। सिंपल से अपलोड पैन कार्ड इमेज और पीडीएफ, इस पर आपको क्लिक करना है। टेक फोटो ले सकते हैं, चूज़ फ्रॉम गैलरी से चूज़ कर सकते हैं। तो मैं चूज़ फ्रॉम गैलरी पे क्लिक करके यहाँ से जहाँ पे भी आधार कार्ड की आपकी फ़ोटो ले लेंगे। जो पैन कार्ड पे नंबर वो नाम है वो नाम डालेंगे, जो पैन कार्ड का नंबर वो नंबर डालेंगे। यहाँ पे कंफर्म पैन नंबर डालेंगे। उसके बाद सबमिट फॉर वेरिफिकेशन पे क्लिक करेंगे। 24 घंटे के अंदर, 24 दूना अड़तालीस, मान चलिए 48 घंटे लगेगा, आपका आधार कार्ड वेरीफाइड हो जाएगा, आपका पैन कार्ड वेरीफाइड हो जाएगा। जब दोनों चीज़ें वेरीफाइड हो जाएंगी, ठीक, उसके बाद यहाँ पे आपको बैंक वेरीफाई करने का ऑप्शन दिखाई देगा, ठीक। जब तक दोनों चीज़ें वेरीफाई नहीं होती हैं तब तक आप बैंक को वेरीफाई नहीं कर पाएंगे, ठीक। सिंपल से इस पर क्लिक करेंगे, उसके बाद आपको बैंक भी वेरीफाई कर लेना होगा। जब तक आधार कार्ड वेरीफाई नहीं हो जाता, जब तक पैन कार्ड वेरीफाई नहीं हो जाता, तब तक आप ये वेरीफाई नहीं कर पाएंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। धन्यवाद।